दोस्तों Railway Ki Pathshala में आपका स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर RRC Jaipur की तरफ से एक दोस्तों बड़ी अपडेट आ रही है। यहाँ पर दोस्तों आपने देखा होगा कि रिजल्ट यहाँ पर पब्लिश किया गया था दो दिन पहले इन्हीं की वेबसाइट के ऊपर, लेकिन दोस्तों इन्होंने Cut off Marks यहाँ पर जारी नहीं किया था। लेकिन फाइनल दोस्तों अब यहाँ पर जो Result है वो दोस्तों कट ऑफ के साथ यहाँ पर दोबारा से डाला जा चुका है वेबसाइट के ऊपर। चलिए पूरा अपडेट देखते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, रेलवे भर्ती के लेटेस्ट एंड ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए अभी चैनल सब्सक्राइब करें। दोस्तों अगर आप RRC Jaipur से अगर आपका डीवी में नंबर आया है तो मैंने एक अलग से telegram group यहाँ पर बना दिया है, जिसमें दोस्तों सिर्फ RRC Jaipur के स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, जहाँ पर आपको दोस्तों ज्वाइनिंग, मेडिकल, डीवी और आगे की जो भी फर्दर प्रोसेस होंगी उनके बारे में अपडेट दिया जाएगा। तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक दिया गया है, वहाँ से दोस्तों आप इसको चेक कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं पूरा अपडेट। यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों रेलवे ने जो यहाँ पर आपका पीईटी है वो दोस्तों सोलह एक दो हज़ार तेईस से इक्कीस एक दो हज़ार तेईस के बीच करवाया और इसमें पीडब्ल्यूबीडी और अप्रेंटिस वालों को छोड़ दिया गया था। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर रिजल्ट आपके सामने जारी किया था, लेकिन उन्होंने दोबारा बोला है कि हम यहाँ से रिजल्ट दोबारा यहाँ पर जारी कर रहे हैं। और यहाँ पर ध्यान रखिएगा, यहाँ बोला कि अवरोही क्रम में है रोल नंबर के, ना ही दोस्तों मेगा क्रम में, यानी कि ये मेरिट के ऑर्डर में नहीं है, ये सिर्फ रोल नंबर के ऑर्डर में है। और यहाँ पे दोस्तों बोला जा रहा है देखिए कि यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है उसकी डेट दोस्तों रखी गई है बारह फरवरी से लेके और सत्ताईस फरवरी, ये आपको पता होगा। और यहाँ पर बोल रखा है कि जो आपका एडमिट कार्ड है जल्द ही यहाँ पर आपका लागू, आपका लिंक एक्टिवेट हो जाएगा। मैं आपको अपडेट कर दूंगा telegram group पे जैसे अपडेट आएगा। और यहाँ पर देखिए बता रखा है अगर कोई कैंडिडेट यहाँ पर एबसेंट हो जाता है, अगर बारह तारीख से उन्नीस तारीख उसका डीवी है तो बीस को अपना डीवी वो अपना डीवी करवा सकता है अट्ठाईस को। और जिस कैंडिडेट का डीवी बीस से और सत्ताईस के बीच है और वह किसी वैलिड रीजन की वजह से एबसेंट हो जाता है वो करवा सकता है एक मार्च दो हज़ार तेईस को अपना मेडिकल। यहाँ पर देखिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में आपको बता रखा है, तो मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, उसके लिए आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर पहले आपको मैं कट ऑफ दिखाता हूँ और फिर मैं आपको बताऊँगा कि कट ऑफ कितना मार्क्स यहाँ पर इंक्रीज हुआ है। तो पहले तो आप कट ऑफ यहाँ पर देख लीजिए, ये आपके नॉर्मल कैंडिडेट हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो एक्स सर्विसमैन चालीस पॉइंट ग्यारह, ex serviceman OBC SC ST की कट ऑफ यानी जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क रखे गए थे वो यहाँ पर गई है। अगर आप नॉर्मल कैंडिडेट में यूआर कैटेगरी की बात करें तो seventy two point three nine cut off गई है। ईडब्ल्यूएस की बात करें fifty eight point three three three, E S C की बात करें fifty nine point eight one, S T की बात करें sixty one point six four और ओबीसी की दोस्तों यहाँ पर ये डेट ऑफ बर्थ दे रखी है लास्ट कैंडिडेट का। डेट ऑफ बर्थ इसलिए डाल रखी है क्योंकि हो सकता है कि दो कैंडिडेट यहाँ पर हो जिनके मार्क्स यहाँ पर सेम रहे हो, तो उन्होंने एक को ही सेलेक्ट किया है। और यहाँ पर आप कट ऑफ देखेंगे तो sixty eight point seven four गई है। यहाँ पर आपके विकलांग कैंडिडेट अप्रेंटिस वालों के बारे में बता रखा है, एलडी कैटेगरी में fifty six point three two, VI category में fifty seven point seven eight, H I में आपके फोर्टी, एच आई यू आर की फोर्टी है और O B C S C S T की थर्टी नंबर है। मल्टीपल डिसेबिलिटी एम डी के अंदर 28.41 है। अप्रेंटिस वाले जो you R E W S है उनके 40 गई है और O B C S C S T यानी कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रखे गए थे वो दोस्तों यहाँ पर ये गई है। अब मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पर पीईटी के लिए कितना कट ऑफ गया था और यहाँ पर कितना इंक्रीज हुआ है। बाकी यहाँ पर आपको ये रोल नंबर की लिस्ट यहाँ पर दी गई है जो इसके साथ अटैच की गई है। चलिए अब हम कंपेयर कर लेते हैं कट ऑफ कितना इंक्रीज कंपेयर कर लेते हैं कि किस कैटेगरी में दोस्तों कितने परसेंट यहाँ पर कट ऑफ आपकी इंक्रीज हुई है। तो यहाँ पे आप देखेंगे जो आपका you are category था उसकी 68.32 यहाँ पर गई थी और अब दोस्तों जो कट ऑफ इंक्रीज हुई है वो आपके हुई है seventy two point seventy two point और थ्री नाइन। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो जो मार्क्स इंक्रीज हुए हैं वो लगभग 4.1 यहाँ पर इंक्रीज हुए हैं, लगभग 4% मार्क्स आपका इंक्रीज हुआ है। अगर हम बात करें ईडब्ल्यूएस की तो ईडब्ल्यूएस के अंदर दोस्तों पहले कट ऑफ गई थी 48.76, लेकिन दोस्तों अब जो कट ऑफ गई है वो आपके सामने गई है 58.33, यानी कि दोस्तों आपके जो मार्क्स इंक्रीज हुए हैं वो दोस्तों आपके 9.57 के अराउंड आपके आ, वो आपके नाइन पॉइंट नहीं कि नौ नंबर के आसपास आपके मार्क्स जो हैं 10 नंबर के आसपास आपके यहाँ पर इंक्रीज हुए हैं। अगर हम बात करें एससी कैटेगरी की तो एससी में अब जो कट ऑफ हुई है वो 59.81 आपके हुई है और पहले जो एससी की कट ऑफ गई थी पीईटी के लिए वो 54.02 गई थी, यानी कि जो कट ऑफ इंक्रीज हुई है वो 5.8, 5.8 मार्क्स आपका इंक्रीज हुआ है, 5.8 आपका मार्क्स इंक्रीज हुआ है एससी कैटेगरी में। अगर हम बात करें एसटी कैटेगरी की तो एसटी में अब जो कट ऑफ गई है 61.64 गई है और पहले जो कट ऑफ गई थी वो दोस्तों गई थी 54.08। तो यहाँ पे जो मार्क्स इंक्रीज हुए हैं वो 7.56 आपका लगभग इंक्रीज हुआ है। बात करें हम ओबीसी कैटेगरी की तो ओबीसी में अब जो कट ऑफ गई है दोस्तों वो आपकी गई है 68.74 और दोस्तों पहले जो कट ऑफ गई थी वो आपकी गई थी 61.66, यानी कि आपकी जो कट ऑफ बढ़ी है ओबीसी की वो 7.08 मार्क्स यहाँ पर इंक्रीज हुई है। तो यहाँ पर दोस्तों जो कट ऑफ जो है मैंने आपको बता दिया है कितना कितना इंक्रीज हुआ है। बाकी दोस्तों आपने telegram group को ज्वाइन नहीं किया है हमारा ऑफिशियल, उसको जरूर ज्वाइन कीजिएगा, वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। बाकी मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।